जय हिंद, वंदे मातरम। नमस्कार साथियों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Avatar study 7054 में। मैं पाल प्रवीण। आज के वीडियो में बात करेंगे UPSSSC-PET 2022 का MOCK TEST 4 है और इससे पहले के MOCK TEST 1 2 3 हम सॉल्व कर चुके हैं, आप लोग प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं। तो मित्रों, आप सभी लोग वीडियो को शेयर करिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो आइए शुरुआत करते हैं आज के MOCK TEST 4 की। आज का पहला क्वेश्चन है, माउंट एवरेस्ट पर पहली बार चढ़ाई किस वर्ष की गई थी? बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए, तो सभी लोग इसका राइट आंसर बता दीजिएगा। माउंट एवरेस्ट पर पहली बार चढ़ाई की गई थी 1953 में। राइट आंसर है इसका ऑप्शन नंबर बी, 29 मई। ठीक है, 29 मई और 1953 पर माउंट एवरेस्ट पर पहली बार चढ़ाई की गई थी। और किसके द्वारा की गई थी? सर एडमंड हिलेरी और नेपाल के शेरपा तेनजिंग नोर्गे के द्वारा पहली बार माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई 1953 में की गई थी। आपने याद रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके एग्जाम के लिए, UPSSSC-PET EXAM 2022 के लिए। तो सभी लोग एक बार क्लास को शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगला ऑप्शन है, निम्न में कौन सी नदी यमुना की सहायक नदी नहीं है? यमुना की सहायक नदी बतानी है कि मित्रों यमुना की कौन सी नदी जो है वह सहायक नदी नहीं है। सही आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी, सोन नदी। ठीक है, सोन नदी जो है मित्रों ये यमुना की सहायक नदी नहीं है। बाकी आपकी जो केन है, बेतवा, चंबल, ये तीनों नदियां यमुना की सहायक नदी हैं। ये सोन नदी यमुना की सहायक नदी नहीं है। अगला ऑप्शन है, मेघालय पठार किसका भाग है? ठीक है, मेघालय पठार की बात करें तो मेघालय जो पठार है वह किसका भाग है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, प्रायद्वीपीय भारत का पठार है, आपने याद रखना है। ठीक है, मेघालय पठार किसका भाग है? प्रायद्वीपीय पठार का। ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्लास होने वाली है आपके एग्जाम के लिए, सभी लोग एक बार क्लास को शेयर कर देंगे। अगला ऑप्शन है, वह नदी कौन सी है जिसका उद्गम भारत में नहीं है? आप सभी लोग क्वेश्चन को पूरा जरूर पढ़ने की कोशिश करें। ठीक है, कभी-कभी एग्जाम में होता है यहाँ पर देखिएगा नहीं है, और कभी-कभी होता है कि क्वेश्चन पूरा नहीं पढ़ते और आंसर को टिक कर देते हैं, तो ऐसी गलती नहीं करनी है, क्वेश्चन को पूरा पढ़ना है और तब आंसर देना है। ठीक है, अब यहाँ पर पूछा है कि वह कौन सी नदी है जिसका उद्गम भारत में नहीं हुआ है, तो भारत में किस नदी का उद्गम नहीं हुआ है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, सतलज नदी का भारत में उद्गम नहीं हुआ है, आपने याद रखना है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अगला ऑप्शन है, निम्नलिखित में कौन सी हिमालय नदी तंत्र की नदियां हैं? हिमालय नदी तंत्र की नदियां कौन सी है यहाँ पर बताना है आपको, क्रम वाइज बताना है। ठीक है, यहाँ पर आपको ए बी सी डी करके ऑप्शन दे रखे हैं, सभी लोग बताएंगे। आपकी फर्स्ट नंबर पर कावेरी, गंगा, ब्रह्मपुत्र और गोदावरी। ठीक है, हमको यहाँ पर क्या बताना है कि हिमालयी नदी कौन सी है, हिमालय तंत्र की नदी कौन सी है। राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर ठीक है, बी इसका राइट आंसर है। सेकेंड और थर्ड, सेकेंड की बात करें, सेकेंड नंबर पर आपकी गंगा है और थर्ड नंबर पर आपकी ब्रह्मपुत्र है। ये दोनों नदियां कैसी हो जाएंगी मित्रों? ये हिमालयी नदी हो जाएंगी, आपने याद रखना है। अगला ऑप्शन है, भारत की राष्ट्रीय आय का आकलन करने वाली संस्था कौन सी है? आप सभी लोग एक बार बताइएगा कमेंट बॉक्स में। अगर आपको हमारी क्लास पसंद आ रही है तो प्लीज़ आप लोग थम्सअप कर दीजिएगा, ठीक है। राष्ट्रीय आय का आकलन करने वाली संस्था कौन सी है? राइट आंसर है इसका केंद्रीय सांख्यिकी संगठन। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। केंद्रीय सांख्यिकी संगठन के द्वारा भारत की राष्ट्रीय आय का आकलन किया जाता है। अगला ऑप्शन है, पिछड़े देशों के लिए रोलिंग प्लान का सुझाव किसके द्वारा दिया गया था? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। पिछड़े देशों के लिए रोलिंग प्लान की अगर बात करें तो रोलिंग प्लान किसके द्वारा दिया गया था? रोलिंग प्लान दिया गया था जी मार्डल द्वारा। ऑप्शन नंबर इसका मित्रों ए सही है, जी मार्डल के द्वारा, जी मार्डल द्वारा रोलिंग प्लान को दिया गया था, आपने याद रखना है। सॉरी मिर्डल, ठीक है, जी मिर्डल के द्वारा रोलिंग प्लान दिया गया था। अगला ऑप्शन है, किस देश में जीवन स्तर प्रतिबंधित होता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऐसा भी देश है जहां पर जीवन स्तर पर प्रतिबंध किया जाता है, प्रतिबंध लगाया जाता है जीवन स्तर पर, तो वह कौन सा देश है? राइट आंसर हो जाएगा प्रति व्यक्ति आय से। तो किस कारण उस पर प्रतिबंध लगाया जाता है? तो प्रति व्यक्ति आय से प्रतिबंध लगाया जाता है। आप ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर है। किस देश में जीवन स्तर पर प्रतिबंध लगाया जाता है? तो प्रति व्यक्ति आय पर प्रतिबंध लगाया जाता है, आपने इसको याद रखना है। अगला ऑप्शन है, भारत में आर्थिक उदारीकरण शुरू हुआ। तो भारत में आर्थिक उदारीकरण की बात करें तो कब शुरू हुआ था? ऑप्शन नंबर ए है औद्योगिक लाइसेंस नीति में वास्तविक बदलाव के साथ, बी ऑप्शन है भारतीय रुपए की परिवर्तनशीलता के साथ, सी ऑप्शन है प्रत्यक्ष विदेशी पूंजी निवेश में कार्यविधिक औपचारिकताएं दूर करने के साथ, और डी ऑप्शन दे रखा है कर दरों में महत्वपूर्ण कटौती के साथ। तो उदारीकरण की अगर बात करें तो किसके साथ शुरू किया गया था? तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, औद्योगिक लाइसेंस नीति वास्तविक बदलाव के साथ मित्रों भारत में उदारीकरण शुरू हुआ। अगला ऑप्शन है राष्ट्रीय आय। राष्ट्रीय आय क्या है? बाजार मूल्य पर निवल राष्ट्रीय उत्पाद, साधन लागत पर निलय राष्ट्रीय उत्पाद उत्पाद या फिर बाजार मूल्य पर निवल देशी उत्पाद। फिर आपका डी ऑप्शन है साधन लागत पर निवल देशी उत्पाद। तो राष्ट्रीय आय की अगर हम बात करें तो क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, साधन लागत पर निवल राष्ट्रीय उत्पाद। ठीक है, क्या हो जाएगा मित्रों? निवल राष्ट्रीय उत्पाद हो जाएगा, आपने याद रखना है। अगला ऑप्शन है शिक्षा का अधिकार एक मौलिक अधिकार है जो कि संबंधित है। शिक्षा का एक अधिकार कैसा है मित्रों? मौलिक अधिकार है, और वह किस अनुच्छेद से संबंधित है आपने बताना है।
शिक्षा का एक अधिकार है, मौलिक अधिकार, वह किससे संबंधित है? ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है, ठीक है। अनुच्छेद 21 के का में या अनुच्छेद 21 के ए से संबंधित है मौलिक अधिकार, ठीक है। और एक कैसा शिक्षा का अधिकार है, आपने याद रखना है। अगला ऑप्शन है, भारत का उपराष्ट्रपति निर्वाचित होने का पात्र तभी होगा जब उसके पास क्या क्या होगा। भारत का नागरिक हो, 35 वर्ष की आयु पूरी कर चुका हो, राज्यसभा का सदस्य निर्वाचित होने के लिए, ठीक है, निर्वाचित होने के लिए अर्ह हो, और उपरोक्त तो सभी। तो ये ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, उक्त सभी या उपरोक्त सभी, ठीक है। ये तीनों गुण व्यक्ति में होने चाहिए तो वह राष्ट्रपति निर्वाचन के लिए पात्र होगा। अगला ऑप्शन है, राज्य किसी भी नागरिक के साथ धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग, जन्म स्थान या इनमें से किसी के आधार पर कोई भेदभाव नहीं करेगा, यह किस अनुच्छेद में दिया गया है? ठीक है, और ये किस अनुच्छेद में यह दिया गया है? राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर डी, अनुच्छेद 15 में बताया गया है, ठीक है, कि राज्य जो है मित्रों, ठीक है, वह किसी भी नागरिक के साथ जाति, धर्म, मूल वंश, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं करेगा, ठीक है। समानता के अधिकार में आता है, तो समानता का अधिकार की बात करें तो समानता का अधिकार 14 से अनुच्छेद 18 तक समानता के अधिकार की चर्चा है, ठीक है, अनुच्छेद 14 से 18 में समानता की चर्चा है। अगला ऑप्शन है, निम्न में से किसने संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव रखा था? तो आप सभी लोग बताएंगे कि किसने संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव को रखा था। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर है जवाहरलाल नेहरू के द्वारा संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव को रखा गया था, आपने याद रखना है। जो लोग अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किए हैं, वीडियो को लाइक नहीं किए हैं, तो आप सभी लोग एक बार वीडियो को शेयर कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अगला ऑप्शन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में अल्पसंख्यकों के हित निहित है? आप सभी लोग बताइएगा, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में अल्पसंख्यकों के हित निहित है? तो अल्पसंख्यकों के हित के बारे में किसमें बताया गया है, आप सभी लोग बताइएगा। राइट आंसर है इसका अनुच्छेद 29 में, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। अनुच्छेद 29 में अल्पसंख्यकों के हित के बारे में बताया गया, ठीक है, किसके बारे में? निहित के बारे में बताया गया, आपने याद रखना है। अगला ऑप्शन है, निम्नलिखित शब्दों को एक तार्किक और अर्थपूर्ण क्रम में व्यवस्थित करें। यहाँ पर कुछ शब्द दे रखे हैं, इनको व्यवस्थित करना है तार्किक और अर्थपूर्ण में, ठीक है, सभी लोग व्यवस्थित करके और इसका आंसर भी देंगे। यहाँ पर आपके ऑप्शन दे रखे हैं ए, बी और सी, डी। तो यहाँ पर किस प्रकार से व्यवस्थित किया जाएगा? तो सबसे पहले तो आपका क्या आएगा मित्रों, सबसे पहले जो आपका आएगा वह क्या होगा, तो वह होगा मित्रों आपका मिलीमीटर, ठीक है, वन पर आएगा मिलीमीटर।
फिर उसके बाद आएगा आपका सेंटीमीटर, दो नंबर पर सेंटीमीटर, तीन नंबर पर आएगा आपका डेसीमीटर, फिर उसके बाद आएगा आपका मीटर आएगा, उसके बाद उसके बाद क्या आएगा मित्रों, चार नंबर पर मीटर, और उसके बाद आपका मित्रों क्या आएगा, उसके बाद आपका आएगा सेंटीमीटर। तो यहाँ पर राइट आंसर की अगर हम बात करें तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी इसका कैसा हो जाएगा मित्रों, राइट आंसर हो जाएगा। अगला ऑप्शन है, बरगद के पेड़ के तने से नीचे लटकने वाली मोटी जड़ें क्या कहलाती हैं? आप आप सभी लोगों ने देखा होगा कि बरगद के पेड़ से जो तने लटकते हैं, मोटे मोटे जो जड़ें लटकती हैं, उनको क्या कहते हैं? ठीक है, आप सभी लोग बताइएगा जो जड़ें लटकती हैं उनको क्या कहा जाता है। राइट आंसर है इसका ऑप्शन नंबर सी, स्तंभ मूल उनको कहते हैं। क्या कहा जाता है उनको? उनको स्तंभ मूल कहा जाता है। आपने सभी लोगों को बहुत अच्छे से याद रखना है। अगला ऑप्शन है, सिंधु घाटी सभ्यता में कालीबंगा निम्नलिखित में किसके लिए प्रसिद्ध है? सिंधु घाटी सभ्यता में कालीबंगा है एक नामक जगह है, तो वह किसके लिए प्रसिद्ध है? चट्टान कटौती की वास्तुकला, बंदरगाह, कपास की खेती या फिर मिट्टी के पात्र। आप सभी लोग बताइएगा कि कालीबंगा किसके लिए प्रसिद्ध है। कालीबंगा की अगर हम बात करें तो वह किसके लिए प्रसिद्ध है, आप सभी लोग बताएंगे कमेंट बॉक्स में। ठीक है, तो वह आपका प्रसिद्ध है मिट्टी के पात्र के लिए। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। ठीक, कालीबंगा किसके लिए प्रसिद्ध है? मिट्टी के पात्र के लिए। अगला ऑप्शन है, गुप्त काल के दौरान सोने के सिक्कों को निम्न में से किस नाम से पुकारा जाता था? गुप्त काल के दौरान जो सोने के सिक्के चलाए जाते थे उनको क्या कहा जाता था? उनको दीनार कहा जाता था। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए, तो सभी लोग स्टार इसको स्टार बनाकर नोट करेंगे। ठीक है, गुप्त काल के दौरान जो सोने के सिक्के चलाए जाते थे उनको दीनार कहा जाता था। अगला ऑप्शन है, जाबालोपनिषद किस वेद का हिस्सा है? जाबालोपनिषद की अगर बात करें तो जाबालोपनिषद जो है मित्रों वह किस वेद का हिस्सा है? राइट आंसर है ये यजुर्वेद का हिस्सा है, यजुर्वेद का हिस्सा है। आपके चार वेद होते हैं जो आपके ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद। ठीक है, चारों वेद हैं। और जाबालोपनिषद है मित्रों किस वेद का हिस्सा है? ये आपका यजुर्वेद का हिस्सा है, आपने याद रखना है। अगला ऑप्शन है, युद्ध को बुद्ध को महापरिनिर्वाण कहाँ प्राप्त हुआ था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जो भगवान बुद्ध थे उनको महापरिनिर्वाण कहाँ पर प्राप्त हुआ था? आप सभी लोग बताएंगे। बुद्ध को महापरिनिर्वाण की अगर बात करें तो इनको कहाँ पर प्राप्त हुआ था? इनको कुशीनगर में। ठीक है, कुशीनगर में इनको महापरिनिर्वाण प्राप्त हुआ था, आपने याद रखना है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके एग्जाम के लिए। अगला ऑप्शन है, poverty and un British rule in India पुस्तक के लेखक कौन है? Poverty and un British rule in India पुस्तक के लेखक कौन है? आप सभी लोग बताइएगा।
क्वेश्चन नंबर 22 है और सभी लोग सही से आंसर कमेंट करेंगे। जिन लोगों ने क्लास को भी शेयर नहीं किया है तो सभी लोग एक बार क्लास को भी शेयर कर दीजिएगा। राइट आंसर होगा इसका option number C Dadabhai Naoroji. Right answer इसका ऑप्शन नंबर सी दादा भाई नौरोजी। अगला ऑप्शन है, पहली बार नरम दल और गलम गरम दल का विलय कब हुआ था? पहली बार अगर बात करें कि नरम दल और गरम दल का जो विलय हुआ था मित्रों वह कब हुआ था और कहाँ हुआ था? सही आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी 1916 में लखनऊ के एक अधिवेशन में नरम दल और गरम दल दोनों का विलय हुआ था। अगला ऑप्शन है 1923 में किसके द्वारा स्वराज पार्टी की स्थापना की गई थी? सभी लोग कमेंट बॉक्स में छाप दीजिएगा कि 1923 में किसके द्वारा स्वराज पार्टी की स्थापना की गई थी। स्वराज पार्टी की स्थापना कब हुई थी? 1923 में, और किसके द्वारा की गई थी आप सभी लोग बताइएगा। ठीक है, ये इसकी स्थापना हुई थी मोतीलाल नेहरू और सी आर दास के द्वारा। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। मोतीलाल नेहरू और सी आर दास ने स्वराज पार्टी की स्थापना 1923 में की थी, आपने याद रखना है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके एग्जाम के लिए। अगला ऑप्शन है, अगस्त क्रांति के नाम से किस आंदोलन को जानते हैं? अगस्त क्रांति के नाम से किस आंदोलन को जानते हैं? राइट आंसर है इसका ऑप्शन नंबर सी, भारत छोड़ो आंदोलन को अगस्त क्रांति के नाम से जाना जाता है। ठीक है, अगस्त क्रांति के नाम से भारत छोड़ो आंदोलन को जाना जाता है, जो 1942 में हुआ था। 1942 में महात्मा गांधी जी के द्वारा चलाया गया था। अगला ऑप्शन है, 1976 में कौन सी घटना भारत और पाकिस्तान के मध्य शिमला समझौते का परिमाण थी? आप सभी लोग बताएंगे 1976 में कौन सी घटना भारत और पाकिस्तान के मध्य शिमला समझौते का परिमाण थी, आप सभी लोग बताइएगा। राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर डी, व्यापार एवं आपसी मुनाफे के लिए दोनों देशों के बीच मतभेद उत्पन्न हो गया था और इसीलिए 1976 में भारत और पाकिस्तान के बीच शिमला समझौता कराया गया था, आपने याद रखना है। ठीक है, व्यापार को लेकर दोनों के बीच मनमुटाव आ गया और उसी को लेकर शिमला समझौता हुआ था 1976 में। अगला ऑप्शन है, जून 2022 में बंगलुरु में हुए रणजी ट्रॉफी के फाइनल मुकाबले में 41 बार के विजेता मुंबई को हराकर पहली बार किस टीम ने रणजी ट्रॉफी 2021-22 का खिताब अपने नाम कर लिया है? आप सभी लोग बताइएगा। और क्लास को भी शेयर कर दीजिएगा मित्रों में, क्योंकि क्लास बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है आपके एग्जाम के लिए। MOCK TEST आज का जो मित्रों है 4 MOCK TEST है जो आपके एग्जाम में बहुत ही हेल्पफुल साबित होगा। ठीक है, आप सभी लोग एक बार क्लास को भी शेयर कर देंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्लास। तो रणजी ट्रॉफी को किसने और किसको हराकर जीता है बताइएगा जल्दी से।
राइट आंसर है इसका ऑप्शन नंबर ए मध्य प्रदेश ने। ठीक है, किसने? मध्य प्रदेश ने 2021-22 का खिताब मध्य प्रदेश ने अपने नाम कर लिया है। अगला ऑप्शन है, हाल ही में किस राज्य ने वाहन निगरानी प्रणाली सुरक्षा मित्र परियोजना शुरू की है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किस राज्य के द्वारा सुरक्षा मित्र परियोजना को शुरू किया गया है और ये योजना क्या काम करेगी? वाहन निगरानी का ये काम करेगी। ठीक है, ये योजना वाहन निगरानी का काम करेगी। योजना का नाम है सुरक्षा मित्र योजना। किस राज्य के द्वारा चलाई गई है? राइट आंसर है ये केरल सरकार के द्वारा चलाई गई है सुरक्षा मित्र परियोजना। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है तो आप सभी लोग इसको स्टार बना के नोट करिएगा। अगला ऑप्शन है, हाल ही में जारी विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2022 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? इंपॉर्टेंट पॉइंट है, हाल ही में 2022 की जो सूचकांक जारी किए गए हैं उसमें विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में भारत का स्थान कौन सा है? ठीक है, भारत को स्थान इसमें मिला है 150वें नंबर का स्थान। आप समझ सकते हैं कि भारत की जो अर्थ प्रेस की अर्थव्यवस्था है वह कहाँ पर पहुंच चुकी है। ठीक है, प्रेस का स्थान कहाँ पर पहुंचा है विश्व में 150 नंबर पर। आप सभी लोग इसको बहुत अच्छे से याद रखेंगे क्योंकि हाल ही में इंडेक्स जारी हुआ 2022 का, तो उसमें जो प्रेस का मित्रों प्रेस का जो नंबर है वो कितने पर है? 150 नंबर पर। ठीक है, अगर विश्व प्रसन्नता रिपोर्ट में अगर विश्व जो खुशहाली या प्रसन्नता की रिपोर्ट आई है उसमें भारत का 138 नंबर पर स्थान है, आपने याद रखना है। अगला ऑप्शन है, ड्रोन स्टार्टअप गरुड़ एरोस्पेस ने किस देश में अपना पहला एरोस्पेस प्लांट स्थापित करने के लिए हिलसे ग्लोबल के साथ समझौता किया है? आप सभी लोग बताइएगा कि किसने हिलसे ग्लोबल के साथ समझौता किया है और इसने हिल्सो ड्रोन बनाया है। क्या बनाया है? हिल्सो ड्रोन। किसने समझौता किया है? राइट आंसर है मलेशिया देश ने इसके साथ समझौता किया है। अगला ऑप्शन है, किस भारतीय प्रौद्योगिक संस्थान ने सेप्टिक टैंक को साफ करने के लिए एक रोबोट विकसित किया है? किस भारतीय प्रौद्योगिक संस्थान यानी आईआईटी ने सेप्टिक टैंक को साफ करने के लिए एक रोबोट को विकसित किया है? यानी टैंक की सफाई के लिए एक रोबोट को विकसित किया गया है कि टैंक उसमें जा, रोबोट उसमें जाएगा और टैंक की सफाई करके आएगा। ठीक है, तो वह किसने, किस आईआईटी ने उसको विकसित किया है या किस आईआईटी ने उसको बनाया है? राइट आंसर हो जाएगा इसका आईआईटी मद्रास के द्वारा इसको बनाया गया है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। ठीक है, आईआईटी मद्रास के द्वारा ऐसा रोबोट बनाया गया है जो क्या करेगा मित्रों, सेप्टिक टैंक को साफ करने का काम करेगा। किसको? सेप्टिक टैंक को साफ करने का काम करेगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, सभी लोग इसको स्टार बनाकर भी नोट करते जाएंगे।
अगला ऑप्शन है, भारतीय महिला क्रिकेट टीम की वह पूर्व कप्तान कौन है जिसने जून 2022 में क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास ले लिया? आप सभी लोग बताइएगा कि भारत क्रिकेट की ऐसी वह कौन सी महिला है जिसने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास ले लिया और पूर्व कप्तान भी रह चुकी हैं। वह पूर्व कप्तान भी रह चुकी हैं और इन्होंने 2022 में क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास ले लिया है। तो उनका नाम हो जाएगा मित्रों, ठीक है, Rumeli Dhar. Option number D इसका राइट आंसर है। रुमेली धार ने मित्रों क्रिकेट के सभी संन्यासों से 2022 में संन्यास लिया है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके एग्जाम के लिए, सभी लोग इसको स्टार बना लीजिएगा। अगला ऑप्शन है, भारत का वह कौन सा एयरपोर्ट है जो अच्छी ऊर्जा से अपनी ज़रूरतें पूरी करने वाला देश का पहला एयरपोर्ट बन गया है? अच्छे ऊर्जा से अपनी ज़रूरतों को पूरी करने वाला पहला देश बना है और भारत का कौन सा एयरपोर्ट है? राइट आंसर है इसका option number A, Indira Gandhi अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, जो कि नई दिल्ली में स्थित है, ठीक है। और ये भारत का पहला एयरपोर्ट बन गया है जो अच्छे ऊर्जा से अपनी ज़रूरतों को पूरी करने वाला पहला एयरपोर्ट बना है। अगला ऑप्शन है, जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023 की मेजबानी भारत का कौन सा राज्य करेगा? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन, ठीक है, जो जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023 में होगा उसकी मेजबानी भारत का कौन सा राज्य करेगा? ठीक है, राज्य करेगा इसका option number A Jammu Kashmir राज्य जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023 की मेजबानी करेगा, जम्मू कश्मीर। अगला ऑप्शन है, बर्मिंघम में 28 जुलाई से 8 अगस्त के बीच आयोजित राष्ट्रमंडल खेल 2022 में सैंतीस सदस्यीय भारतीय एथलेटिक टीम का नेतृत्व किसने किया? आप सभी लोग बताएंगे, राष्ट्रमंडल खेल 2022 में सैंतीस सदस्यीय भारतीय एथलेटिक टीम का नेतृत्व किसने किया है? तो टीम के नेतृत्व की अगर बात करें तो टीम का नेतृत्व किसके द्वारा किया गया है? नीरज चोपड़ा के द्वारा इस टीम का नेतृत्व किया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके एग्जाम के लिए। अगला ऑप्शन है, उस भारतीय क्रिकेटर का नाम बताइए जो टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 300 से अधिक चौके लगाकर एशिया के पहले बल्लेबाज बन गए हैं। इन्होंने टी ट्वेंटी में, ठीक है, इन्होंने टी ट्वेंटी में 300 से अधिक चौके लगाए हैं और चौके लगाकर एशिया के पहले बल्लेबाज बने हैं। आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में छाप दीजिएगा, नाम हो जाएगा इनको Rohit Sharma. Option number D इसका राइट आंसर है। रोहित शर्मा ने टी ट्वेंटी में 300 से अधिक चौके मारे हैं और एशिया में पहले बल्लेबाज बने हैं। अगला ऑप्शन है, प्रसिद्ध नवलेकर उत्सव इनमें से किस राज्य में संबंध है?
मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध नवकलेवर उत्सव इनमें से किस राज्य से संबंध रखता है, आप बताइएगा। क्वेश्चन नंबर सैंतीस का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, उड़ीसा राज्य से इसका संबंध है। कहाँ से? उड़ीसा से। अगला ऑप्शन है, पूरा विश्व हेलोकास्ट शब्द को विशेष रूप से निम्नलिखित किस देश के साथ जोड़कर देखता है? पूरा विश्व हेलोकास्ट शब्द को विशेष रूप से निम्नलिखित किस देश के साथ जोड़कर देखता है? तो सभी लोग आंसर कमेंट करेंगे, हेलोकास्ट शब्द का प्रयोग किस देश के साथ जोड़कर देखता है पूरा शब्द, पूरा विश्व। ठीक है, क्वेश्चन नंबर अड़तीस का राइट आंसर सभी लोग कमेंट करेंगे, सही आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर है जर्मनी के साथ। ठीक है, पूरा विश्व जर्मनी देश के साथ हेलोकास्ट शब्द का प्रयोग करके उसको बोलता है। जिन लोगों ने अभी तक क्लास को शेयर नहीं किया तो प्लीज़ आप क्लास को शेयर कर दीजिए और कमेंट करके हमको ज़रूर बताइए कि आपको हमारा MOCK TEST कैसा लगा। ठीक है, अगला ऑप्शन है बहुजन हितायत बहुजन सुखायत, ठीक है, निम्नलिखित में से किस राष्ट्रीय संस्थान आधारित आदर्श वाक्य है? बहुजन हिताय बहुजन बहुजन सुखाय निम्नलिखित में से किस राष्ट्रीय संस्थान आधारित आदर्श वाक्य है? आप सभी लोग बताइएगा, मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है, बहुजन हिताय बहुजन सुखाय निम्नलिखित में से किस राष्ट्रीय संस्थान आधा-, आधारित आदर्श वाक्य है? तो राइट आंसर हो जाएगा इसका All India Radio, option number C इसका राइट आंसर है। ऑल इंडिया रेडियो का आदर्श वाक्य है बहुजन हिताय बहुजन सुखाय। अगला ऑप्शन है वन्यजीव संरक्षण अधिनियम कब पारित किया गया? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, वन्यजीव संरक्षण अधिनियम कब पारित किया? तो वन्यजीव अधिनियम वन्यजीव संरक्षण अधिनियम की अगर बात करें तो इसको कब पारित किया गया था? उन्नीस सौ बहत्तर में इसको पारित किया गया था। राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी, वन्यजीव संरक्षण अधिनियम। अगला ऑप्शन है निम्न देशों में कौन दक्षेस में शामिल नहीं है? दक्षेस क्या है मित्रों? दक्षेस एक संगठन है और दक्षेस में इसमें कौन सा देश शामिल नहीं है, आप सभी लोग बताइएगा। दक्षेस की अगर बात करें, ठीक है, तो दक्षेस में कौन सा देश शामिल नहीं है? राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी, म्यांमार देश आपका दक्षेस में शामिल नहीं है, आपने याद रखना है। अगला ऑप्शन है क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का निम्न में से कौन सा सबसे छोटा राज्य है? क्षेत्रफल की दृष्टि से अगर बात करें तो भारत का सबसे छोटा राज्य कौन सा हो जाता है? सबसे छोटा राज्य होता है गोवा। और अगर बड़े की अगर बात करें, ठीक है, बड़े की अगर बात करें तो बड़ा हो जाता है राजस्थान। इस पॉइंट को आपने बहुत अच्छे से याद रखना है, राजस्थान बड़ा हो जाता है। जनसंख्या में अगर बात करें भारत के अंदर तो राज्य हो जाता है बड़ा आपका यूपी। इस पॉइंट को आप बहुत अच्छे से याद रखेंगे। अगला ऑप्शन है नोबेल पुरस्कार जीतने वाले प्रथम एशियाई कौन थे?
सभी लोग बताइएगा कि नोबेल पुरस्कार जीतने वाले प्रथम एशियाई कौन थे जिन्होंने नोबेल पुरस्कार जीता था? राइट आंसर होएगा Rabindranath Tagore, option number C इसका राइट आंसर है, ठीक है। और रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा वंदे मात सॉरी जनगण मनगण लिखा है, जो हमारा जनगण मनगण है वो रविंद्रनाथ टैगोर जी के द्वारा ही लिखा गया है। बांग्लादेश का भी जनगण मन, ठीक है, जो जनगण मन है मित्रों वह बांग्लादेश के द्वारा जो राष्ट्रीय गीत है वो भी इन्हीं के द्वारा लिखा गया है, आपने याद रखना है। अगला ऑप्शन है, विश्व की सबसे दक्षिणतम राजधानी किस देश की है? विश्व की सबसे दक्षिणतम राजधानी किस देश की है? तो दक्षिणतम राजधानी की अगर बात करें तो वह किस देश की हो जाती है? राइट आंसर सभी लोग देंगे। राइट आंसर हो जाएगा इसका न्यूजीलैंड, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। न्यूजीलैंड विश्व की सबसे दक्षिणतम राजधानी है, आपने याद रखना है। अगला ऑप्शन है, भारत का सर्वोच्च सैन्य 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 अलंकरण निम्न में से कौन सा है? आप सभी लोग बताइएगा। भारत का सर्वोच्च सौर सैन्य, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ पर होगा सौर सैन्य, ठीक है। सौर सैन्य अलंकरण निम्न में से कौन सा है? सौर सैन्य अलंकरण की बात करें तो परमवीर चक्र, ठीक है, ये भारत का सर्वोच्च सम्मान हो जाता है परमवीर चक्र, आपने इसको बहुत अच्छे से याद रखना है, ठीक है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सा उपन्यास अमिताभ घोष ने नहीं लिखा? यहाँ पर सवाल देखिएगा, कभी-कभी स्टूडेंट क्या करते हैं कि यहाँ पर पूरा क्वेश्चन नहीं पढ़ेंगे, ऐसे पढ़ेंगे कि कौन सा उपन्यास अमिताभ घोष ने, ठीक है, यहाँ पर पढ़ा और आगे पढ़ा नहीं, आंसर लगा दिया। अब यहाँ पर भी देख लिया क्यों, कौन सा जो उपन्यास है अमिताभ घोष ने नहीं लिखा है, तो यहाँ पर बताया कि अमिताभ घोष के द्वारा कौन सा उपन्यास नहीं लिखा गया है। राइट आंसर हो जाएगा इसका मित्रों option number A, a suitable boy. Right answer होएगा इसका option number D, a suitable boy जो है मित्रों ये उपन्यास अमिताभ घोष जी का नहीं है। बाकी आपका द रेडोलाइज, द आप पीपॉज, ठीक है, द सर्कल ऑफ सीजन, ये सभी हो जाएंगे अमिताभ घोष के। तो ये थे मित्रों आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, और आप सभी लोग वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। जिन लोगों ने अभी तक वीडियो को नहीं शेयर किया है तो शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और वीडियो को शेयर भी कर दीजिए। चैनल को जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर दीजिए, ठीक है। कमेंट करके हमको ज़रूर बताएं कि आपको हमारा वीडियो कैसा लगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।